दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस को लेकर आया हूँ। शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि एसएससी सीपीओ और Delhi Police कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम आने वाला है, इसको लेकर मॉक टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये एक 19 नवंबर को एसएससी सीपीओ का मॉक टेस्ट हो चुका है। जिन लोगों ने भी अटेम्प्ट किया है वो लोग बहुत ज़्यादा इसको अच्छा बता रहे हैं। यहाँ पर 24 तारीख को, 24 नवंबर को Delhi Police कांस्टेबल का मॉक टेस्ट होगा, जिसमें कि Delhi Police कांस्टेबल में जैसा एग्जाम आता है उसी पैटर्न पर जितने क्वेश्चंस होते हैं उनको डिस्कस किया जाएगा। और ये जो क्लास होगी ये Pratiyogita Mantra के द्वारा अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर ली जाएगी। अगर इस मॉक टेस्ट को आप लोग अटेंड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख रहा होगा अनअकैडमी का, उस पर जाकर आप इसको इनरोल कर सकते हैं। डेट यहाँ पर याद रखना 24 नवंबर को 10 बजे सुबह आपका ये टेस्ट होगा और शाम को 4 बजे इसको एनालिसिस भी की जाएगी। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न बना है, गिद्धों के संरक्षण के लिए केंद्र सरकार ने कब से कब तक एक पंचवर्षीय योजना बनाई है? तो जिस तरीके से लॉयन का कंजर्वेशन किया गया था उसी तरीके से यहाँ पर आ, जो आ, जो टाइगर का कंजर्वेशन जिस तरीके से हो रहा है तो उसी बेसिस पर अभी गिद्धों के संरक्षण के लिए काम कर रही है केंद्र सरकार, क्योंकि पिछले कई वर्षों में देखा गया है कि गिद्धों की संख्या में बहुत तेज़ी से डिक्लाइन हुआ है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वर्ष 2020, वर्ष 2020 से लेकर वर्ष 2025, ठीक है। तो ये जो पंचवर्षीय योजना है गिद्धों को लेकर, ये 2020 से लेकर 2025 तक चलेगी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देखोगे लिखा है यहाँ पर, देखो आपको गिद्ध दिख रहे हैं, वल्चर्स दिख रहे हैं। Government draws up five year plan to save vultures. गिद्ध को बचाने के लिए काम करेंगे। गिद्ध हमारे एनवायरनमेंट की सफाई का काम करते हैं। जब भी कोई मरा हुआ जानवर होता है तो उसके अवशेष को खाकर उस मरे हुए जानवर के मलबे को ये हटाने का काम करते हैं। साथ ही साथ में इस योजना के तहत भारत के कुछ राज्यों को चुना गया है जहां पर गिद्धों के पांच प्रजनन केंद्रों को बनाया जाएगा, जो कि त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में बनाए जाएंगे। Current Affairs का अगला शानदार क्वेश्चन बना है कि महाराष्ट्र के गवर्नर किस अभिनेत्री को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया है? तो हाल ही में महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं उनके द्वारा ये जो भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2020 है, इससे अभिनेत्री ऋचा चड्ढा को सम्मानित किया गया है। ऋचा चड्ढा का सिनेमा के क्षेत्र में जो योगदान है उसको देखते हुए ही इनको भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो ऋचा चड्ढा का फोटो लिखा है, Richa Chadha honoured with Bharat Ratna doctor Ambedkar award 2020, तो ये इसको प्रदान किया गया है। इसके बाद में Current Affairs का क्वेश्चन बना है, वर्ल्ड टॉयलेट डे, विश्व शौचालय दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा हर साल 19 नवंबर को, हर साल 19 नवंबर को, नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को वर्ल्ड टॉयलेट डे यानी कि विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो वर्ल्ड टॉयलेट डे 19 नवंबर को हर साल मनाया जाता है। It's no joke. इस वर्ष यानी कि 2020 का वर्ल्ड टॉयलेट डे का जो थीम है वो है sustainable sanitisation and climate change. ये वर्ष 2020 का इसका थीम है जो कि आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद में अगला शानदार क्वेश्चन है कि इंटरनेशनल मेंस डे, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल 19 नवंबर को, हर साल 19 नवंबर को, एवरी ईयर नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को, हर साल 19 नवंबर को इंटरनेशनल मेंस डे, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं हैप्पी इंटरनेशनल मेंस डे जो कि 19 नवंबर को मनाया जाता है। अगर हम लोग वर्ष 2020 के इसकी थीम के बारे में बात करें तो इसकी थीम हो जाएगी better health for men and boys, ये इसकी थीम हो जाएगी। चलते हैं अगले Current Affairs के क्वेश्चन की तरफ। अगला शानदार क्वेश्चन बना है कि भारत के सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है जिसने दुनिया के 500 सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की सूची में तिरसठवां स्थान प्राप्त किया है। तो यहाँ पर भारत के जिस सुपर कंप्यूटर को तिरसठवां स्थान मिला है उसका नाम है परम सिद्धि एआई। तो परम सिद्धि एआई नाम से ये सुपर कंप्यूटर है जिसने हाल ही में इस लिस्ट में तिरसठवां स्थान प्राप्त किया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप लोग देखना चाहेंगे ये जो परम सिद्धि कंप्यूटर है, अगर आपसे कोई पूछे कि दुनिया के पाँच सबसे शक्तिशाली पर, सुपर कंप्यूटर की लिस्ट में परम सिद्धि को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, तो आंसर हो जाएगा परम सिद्धि को इसमें तिरसठवां स्थान प्राप्त हुआ है, थर्ड, सिक्सटी थर्ड पोजीशन इसको मिली है। इस परम सिद्धि एआई कंप्यूटर को सी डैक के द्वारा बनाया गया है और इसमें देखो लिखा है India's Param Siddhi AI super computer ranked 63 out of 500 top most powerful super computers in the world. ये आपको याद रखना है।
इसी के साथ साथ में कंप्यूटर का एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है। तो इनिएक जो है ये पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है और इनिएक का फुल फॉर्म होता है electronic numerical integrator and computer. ये इसका पूरा फुल फॉर्म है जो कि एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बना है विमेंस एंटरप्रेन्योरशिप डे, महिला उद्यमिता दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर, 19 नवंबर को विमेंस एंटरप्रेन्योरशिप डे यानी कि महिला उद्यमिता दिवस मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो women entrepreneur day W E D हर साल 19 नवंबर को मनाया जाता है। इसके बाद में Current Affairs का अगला क्वेश्चन बना है राष्ट्रीय एकता दिवस, national integration day, national integration day प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा हर सा, हर साल 19 नवंबर को, हर साल 19 नवंबर को, 19 नवंबर को नेशनल इंटीग्रेशन डे, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो राष्ट्रीय एकता दिवस है ये इंदिरा गांधी जी की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। तो नेशनल इंटीग्रेशन डे जिसमें आपको इंदिरा गांधी यहाँ पर दिख रही होंगी। तो ये जो कार्यक्रम है ये भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस बार इंदिरा गांधी जी की 103वीं जयंती थी जिसके अवसर पर इस दिवस को मनाया गया है। साथ ही साथ में इंदिरा गांधी का जो समाधि स्थल है उसको शक्ति स्थल के रूप में जानते हैं, ये भी आपको याद रखना है। Current Affairs के अगले क्वेश्चन में नवंबर 2020 में आरबीआई ने किस बैंक को एक महीने की अवधि के लिए मोरेटोरियम के तहत रखा है? तो आंसर हो जाएगा Lakshmi Vilas bank. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। लक्ष्मी विलास बैंक को हाल ही में आरबीआई ने पेनाल्टी लगाते हुए इसको एक महीने के लिए मोरेटोरियम पीरियड में रखा है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लोग देखेंगे लिखा है moratorium imposed on Lakshmi Vilas bank. जब भी किसी बैंक पर कुछ गड़बड़ी देखी जाती है तो आरबीआई तत्काल प्रभाव से उस बैंक को मोरेटोरियम पीरियड में रखता है, जिसमें कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा जो निकाले जाने वाला पैसा होता है उस पर एक लिमिट लगा दी जाती है कि वो उससे ज़्यादा पैसा उससे बैंक से नहीं निकाल पा सकता है। साथ ही साथ में कुछ और भी रूल्स उसके ऊपर लगाए जाते हैं। तो इसमें एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि चूँकि इस बैंक पर, लक्ष्मी विलास बैंक पर मोरेटोरियम पीरियड चल रहा है, तो इस पर जो, इस पर किसी भी व्यक्ति के द्वारा निकाले जाने वाला जो अमाउंट है वो पच्चीस हज़ार रुपये अधिकतम सीमा है, उससे ज़्यादा पैसे वो उस बैंक से निकाल नहीं सकता। साथ ही साथ में ये जो लक्ष्मी विलास बैंक का जो निदेशक मंडल है उस सभी को स्थगित कर दिया गया है एक महीने के लिए।
अगला प्रश्न है कि दक्षिण चीन सागर में चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने के लिए किन देशों के बीच में पारस्परिक पहुंच समझौता, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट, हस्ताक्षरित एक सौदा किया गया है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको समझना है कि जो पारस्परिक समझौता है यानी कि रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट है, ये जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ है। इसका उद्देश्य है कि साउथ चाइना सी में जो चाइना का पावर इंक्रीज होता जा रहा है उसको संतुलित करने के लिए इस एग्रीमेंट पर साइन किया गया है। तो इसमें आप देख सकते हो लिखा है Japan Australia sign landmark defence deal to counter China's influence in South China Sea. ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। जापान के बारे में समझते हैं। जापान की करेंसी है येन और इसकी कैपिटल है टोक्यो। प्राइम मिनिस्टर का नाम है योशिहिदे सुगा, ये इसके प्राइम मिनिस्टर का नाम है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में डिस्कस करें तो इसकी कैपिटल है कैनबरा। प्राइम मिनिस्टर का नाम है स्कॉट मैरिसन, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में Current Affairs का अगला प्रश्न है कि ब्रिक्स इकोनॉमिक रिसर्च अवार्ड 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो ये जो अवार्ड है इसको हाल ही में ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ए, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर एडम याओ लियू। और डॉक्टर एडम लाओ याओ लियू को हाल ही में ब्रिक्स इकोनॉमिक रिसर्च अवार्ड 2020, ये एक्चुअली में एग्जिम बैंक इसको बोलेंगे, Exim banks BRICS economic research award 2020 से सम्मानित किया गया है डॉक्टर एडम याओ लियो को। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें हम देख सकते हैं लिखा है congratulations Adam Yao Liu winner of 2020 BRICS economic research award. ये इनका फोटो भी आप हम, हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है, किस टेनिस खिलाड़ी को विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने के लिए ATP tour number one trophy प्रदान की गई है? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.